नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। एक दिन ऐसा नहीं गुजर रहा है जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर कोई नई खबर ना आए। नई तो रहती ही है, दिलचस्प भी बहुत रहती है, अच्छी बुरी दोनों तरह की। बुरी खबर से शुरू करता हूं ताकि बाद में इससे ज़्यादा बुरा आपको कुछ न सुनना पड़े। इजराइल गाज़ा पर, फिलिस्तीन पर जो हवाई हमले कर रहा है, अपने निशानों को, ठिकानों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तय कर रहा है। नतीजा ये निकला कि एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो वहाँ पर खाना बांट रहा था, उसके सात लोगों को मार डाला इजराइल के हमले ने। उनकी गाड़ियों को निशाना बना के मारा और इन निशानों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने छांट कर इजराइल की मिलिट्री को दिया था कि ये संदिग्ध दिख रहे हैं, इनको मारो, और मार दिया उसने। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ऐसा आंख बंद करके भी भरोसा मत करें। ये सबसे बुरी बात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो हाल फिलहाल में मुझको सुनाई दी है। बाकी तो मुजरिम इसका तरह तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं। किसी के बच्चे की आवाज़ कहीं से छोटी सी रिकॉर्डिंग निकाल कर बच्चे का अपहरण कर लेते हैं, उस बच्चे की आवाज़ में अपील अपने माँ बाप से कि मुझको बचा लो, ऐसी पूरी बात उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना देता है उस बच्चे की आवाज़ में, उसको सुनाते हैं। मार भी डाला अगर मान लीजिए अपहरण किए हुए तो भी ऐसी आवाज़ सुनाते रहते हैं। और अभी तो ये हो गया है, मैं सुन रहा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करने वाली एक कंपनी ने ताज़ा मामला ये बताया है कि टेलीफोन पे बातचीत, जैसे मैं बात कर रहा हूं मेरे किसी परिचित से, तुम कहाँ गायब हो गए, कौन ले गए हैं तुमको, मेरे उस परिचित की आवाज़ में मुझको जवाब मिलेगी, मुझको उठा के ले गए हैं, बंदूक दिखा के ले गए हैं, मुझको मुंबई ले आए हैं, दिल्ली ले गए हैं मुझको, तो तुमको लेके कैसे गए, कार से ले गए, प्लेन से ले गए, कैसे ले गए, तो जो मैं चाहूँ वो बोलूँ, वहाँ से कोई और बोल रहे हैं शब्दों को, और वो शब्द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मेरी आवाज़ में टेलीफोन कॉल पर मेरे घर वालों को सुना रहा है।
इस दर्जे का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आम इस्तेमाल हो रहा है, इसमें कुछ भी खास नहीं है। थोड़ा सा पैसा आप दें, ये एप्लीकेशन इंटरनेट पर उपलब्ध है। तो ये दूसरा हुआ। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से ये भी हो रहा है कि मेरी छाती का एक्सरे है, मान लीजिए, रेडियोलॉजिस्ट उसको देखते हैं, उनको लगता है कि नहीं इसमें कुछ एबनॉर्मल नहीं है, इसमें टीबी इनके फेफड़ों में नहीं दिख रही है, जो जो पैरामीटर रहते हैं जांच के वो नहीं दिख रहा है जी। एक रेडियोलॉजिस्ट दो चार लोग देख के बतला देंगे कि नहीं इसमें नहीं है, टीबी नहीं है इनको। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसे एक्सरे की स्टडी करके, ऐसे एक्सरे को देखकर कुछ सेकंड में बतला देंगे, ऐसी बारीक चीज़ों को निकाल देंगे जो कि कोई बहुत काबिल रेडियोलॉजिस्ट भी छोड़ सकते हैं, छूट जाती है उनसे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ऐसा इस्तेमाल एक्सरे को लेकर, एमआरआई को लेकर, सीटी स्कैन को लेकर तरह तरह से सामने आ रहा है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसी बीमारियां छांट के बता दे रहे हैं, उनके खतरे बता दे रहे हैं, आगे उनकी आशंका कितनी है ये बता दे रहे हैं, जो कि रेडियोलॉजिस्ट नहीं बता सकते थे, रेडियो डायग्नोस्टिक के दूसरे डॉक्टर नहीं बता सकते थे। ये एक और इस्तेमाल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है। लेकिन आज जिस खबर की वजह से मैं आपके सामने हूँ वो बड़ी दिलचस्प खबर है। अमेरिका की वर्जीनिया की जॉर्ज मेसन यूनिवर्सिटी ने अभी एक रिसर्च किया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से। और उन्होंने बतलाया है कि किसी व्यक्ति की चाल, कोई व्यक्ति चल रहा है या चल रही है कोई महिला, उसकी रिकॉर्डिंग करके उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से उसका विश्लेषण करें। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बता देता है कि इनकी रात को नींद पूरी हुई है कि नहीं, चाल देखकर नींद पूरी हुई है कि नहीं ये बता देता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, अपनी महबूबा को ये धोखा देना चाहता है कि पूरी पूरी रात मैं तुम्हारे चक्कर में सोता नहीं हूँ, नींद आती नहीं है, केवल तुम्हारे बारे में सोचते रह जाता हूँ मैं, कल पूरी रात में मैं आधा घंटा भी नहीं सोया हूँ। अच्छा, और उस प्रेमिका के हाथ में अगर ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टूल है, औजार है, वो कहेगी थोड़ा चलो तो सौ कदम चल के दिखाओ, और दिख के बतलाएगी कि तुम साढ़े छः घंटा सोए हो पिछली रात, पूरा गुब्बारा फट जाएगा मोहब्बत का।
तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस हद तक, इस हद तक दखल दे रहा है। मैं बतलाता हूँ आपको बड़ी दिलचस्प बात, बिना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के भी जो मामूली टेक्नोलॉजी है, मैं ये फिटनेस बैंड पहनकर देखता हूँ दिन में कितने कदम चल लिया, कितना किलोमीटर चला, कितनी देर में चला, कितनी स्पीड थी, ये बता देता है। ये मुझको इस बात के लिए भी उकसाता है कि रात को मैं पहन के इसको सोऊं ताकि ये मुझको बता सके मेरी नींद कैसी हुई है, बीच में कितनी बार उठा हूँ, कितने घंटे में ठीक से सोया हूँ, ये बतला देता है। ये कई ऐसे फिटनेस बैंड हैं, मैं ब्रांड प्रमोट करना नहीं चाहता, जो ये भी बतला देते हैं कि आपकी हार्ट बीट बढ़ रही है क्या, दिल का दौरा पड़ने वाला है क्या, कई तरह की चीज़ें बता देते हैं। अब ये नया बवाल एक खड़ा हो गया, ये बतला देगा आपकी चाल देखकर कि रात में आप ठीक से सोए थे कि नहीं, आप रात भर कहीं पे जुआ खेल रहे थे, रात भर दारू पी रहे थे, रात भर कुछ और कर रहे थे या सो ही रहे थे, और आप कह रहे हो कि मैं पूरी रात सो नहीं पाता हूँ, तुम्हारी ही याद सताते रहती है। और प्रेमिका देख के बतला दे कि तुम दस बज के पैंतीस मिनट में सोए थे, सुबह पाँच बज के अट्ठावन मिनट पे जागे हो, बीच में एक बार तुम दो ढाई मिनट के लिए उठे हो, शायद बाथरूम गए होंगे, उसके बाद तो तुम्हारे खर्राटे पड़ोस तक गए होंगे ऐसा लगता है मुझको, और तुम मेरी मोहब्बत का दावा करते हो ऐसा। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कई तरीके से लोगों की निजी ज़िंदगी का भांडाफोड़ करने जा रहा है। मैं दूसरी बात सोचता हूँ, ये तो निष्कर्ष आ गया, शोध कार्य का निष्कर्ष आ गया अमेरिकन विश्वविद्यालय का। मैं अब दूसरा सोच रहा हूँ, अभी जो चल रहा होगा रिसर्च वो कैसा कैसा चल रहा होगा। और आप मान लीजिए किसी भी आम व्यक्ति की कल्पना जितना सोच सकती है, मेरे जैसे आम व्यक्ति की कल्पना जितना सोच सकती है, दुनिया में कहीं ना कहीं वो हो रहा है। दुनिया में जो हो रहा है कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा कल्पना भी आसान नहीं है मेरे जैसे आम व्यक्ति की। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि चाल देखकर ये बता रहा है कि नींद पूरी हुई है कि नहीं। कल के दिन ये चाल देखकर बताने लगे कि चाल चलन कैसा है इस आदमी का, तो क्या होगा? चाल देखकर ये बताने लगे कि इसने रात में क्या-क्या किया होगा, तो क्या होगा? चाल देखकर अगर ये बतलाने लगे कि इसकी आदतें कौन-कौन सी हैं, ये किस दिन सैटरडे संडे जो छुट्टी के दिन रहते हैं दावत के, मटर गश्ती के, उसके बाद सोमवार की सुबह इसकी चाल कैसी रहती है, और तीन दिन काम करने के बाद बुधवार या गुरुवार को इसकी चाल कैसी रहती है, तो कैसा रहेगा?
ये सब औजार कहीं ना कहीं कोई ना कोई बना रहे होंगे। इसलिए मैं आपको सलाह केवल इतनी दे सकता हूँ, महज चाल ठीक रखना काफ़ी नहीं है, चाल चलन ठीक रखना भी बहुत ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी आज आपकी चाल तक पहुँच रही है, कल या परसों शाम तक वो आपके चाल चलन तक भी पहुँच जाएगी। हो सकता है आप किन लोगों से कितनी देर बात करते हैं, किससे मिलने जाते हैं, आप कौन से लोकेशन पे जाते हैं, कितना देर उस लोकेशन पे रहते हैं, हफ्ते के कौन-कौन से दिन आप कहाँ जाते हैं, हफ्ते के कौन-कौन से दिन कितने घंटे क्या करते हैं, रात कितने से कितने बजे तक आप चैट करते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ों का विश्लेषण मैं आपको बतलाऊं। मेटा जैसी कंपनियां जो हैं, जिनके हाथ में फेसबुक भी है, इंस्टाग्राम भी है और व्हाट्सएप भी है, इनके हाथ में आप समझ लीजिए आपका तौलिया है इन कंपनियों के हाथ में। जिस दिन ये कंपनी चाहे आपका तौलिया खींच देगी। इनके पास आपकी इतनी जानकारी है, आपका हर हाय हेलो इनके कंप्यूटरों पे दर्ज है। कहने के लिए ये कहते हैं कि ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है, ये ऐसा कहते हैं कि बीच में कोई देख नहीं सकता, कुछ नहीं कर सकता। अगर बीच में कोई देख नहीं सकते तो मुझको इश्तहार कैसे आते हैं? मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा अपने वीडियोग्राफर को कि ये कैमरा कैसा है, और 10 मिनट के भीतर मुझको मेरे फेसबुक पर उस कैमरे के इश्तहार आने लगते हैं, उसके प्रतिद्वंदियों के इश्तहार आने लगते हैं। मैंने किसी को लिख के भेजा कि मैंने फला कंपनी के जूते खरीदे हैं, आज बहुत ही कंफर्टेबल है। कुछ देर के भीतर मुझको इश्तहार दिखने लगते हैं फेसबुक पर, ट्विटर पर या इंस्टाग्राम पर, कौन-कौन से जूते, जूतों के इश्तहार दिखने लगते हैं। सब झांक रहे हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये तय कर रहा है आपकी हसरत कौन से सामान खरीदने की है। मैंने भी किसी एक सामान को तलाश किया, उसको तलाश किया मैंने उस कंपनी की वेबसाइट पर जाकर, ठीक है, कंपनी की वेबसाइट पर जाकर तलाश किया है मैंने, उसका लिंक मैंने भेजा किसी को व्हाट्सएप पे। उसके एक मिनट बाद जब मैं फेसबुक पर गया तो उसी कंपनी के उन्हीं सामानों के इश्तहार पट गए थे मेरे फेसबुक पे। तुमको इस सामान की इच्छा है ना, हसरत है, लो हम तुमको दिखा रहे हैं इश्तहार। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दखल आपकी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि अगर आप सोशल मीडिया पर हैं तो आप बिल्कुल भी महफूज नहीं हैं। अगर आप इंटरनेट पर जाते हैं तो भी आप कहीं महफूज नहीं हैं, आपकी निजता कुछ नहीं है, प्राइवेसी कुछ नहीं है।
तो मैं अभी जायज़ और नाजायज़, दुनिया में जो साइबर क्रिमिनल हैं वो जाहिर है नाजायज़ औजार बनाते हैं कई तरह के, नज़र रखने के लिए, पीछा करने के लिए, आपके फ़ोन पे घुसपैठ करने के लिए, हैक करने के लिए हज़ार किस्म के औजार बनाते हैं। आपने सुना है ना, इजराइल की कंपनी ने पेगासस नाम का जो सॉफ्टवेयर बनाया था, इजराइल कहता है कि हम ये केवल देशों की सरकारों को बेचते हैं, केवल जायज़ काम के लिए देते हैं। कितना ईमानदार देश है, आपने देख लिया है, जो निहत्थे लोगों को थोक में मार रहा है, थोक में, जिसने दुनिया का सबसे बड़ा मलबा खड़ा कर दिया है और जिसने हिटलर के बाद इस किस्म का सबसे बड़ा जनसंहार किया है, वो कितना ईमानदार होगा? वो क्या वो, पेगासस सॉफ्टवेयर देख देख के बेचेगा? अच्छा तुम ईमानदार दिख रहे हो, तुम किसी का घुसपैठ नहीं करोगे। अरे तुमने बनाया है वही हथियार है घुसपैठ करने का, तो तुम क्या ईमानदारी की बात करोगे? ऐसे ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जितने किस्म के औजार बना रहा है, इसमें से ढेर सारे औजार आज के कानून के हिसाब से गैरकानूनी है। आपको बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। ये तो मैंने एक मजाक में बात चालू की कि आपकी चाल देखकर ये बतला देगा कि आपकी रात को नींद ठीक से हुई है कि नहीं। मेरा मानना है कि जो काला बाजार है इंटरनेट का, डार्क वेब जिसको कहते हैं, उसमें ज़रूर ऐसे बहुत सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एप्लीकेशन ऐसे होंगे जो आपकी कई हरकतों को उसमें डालने से बतला देंगे आपका चाल चलन कैसा है। ये ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। चाल वाल तो सब ठीक है, चाल तो मेरी भी चलते चलते पैर में दर्द हो जाता है, किसी दिन ज़्यादा चल लेता हूँ, एड़ी में दर्द रहता है तो मैं भी लंगड़ा के चल लेता हूँ। चाल तो मेरी भी गड़बड़ रहती है, उसमें आप ज़्यादा चिंता मत कीजिएगा। चाल चलन की फिक्र कीजिएगा, बहुत ज़्यादा दिन तक वो आपके आपके आपका राज नहीं है चाल चलन, ध्यान रखिएगा। आज बस मैं इतना ही सावधान करने आया हूँ आपको। कहने के लिए ये वर्जीनिया की यूनिवर्सिटी ने चाल के विश्लेषण से कहा है कि आप रात को सोए हैं कि नहीं। मेरा मानना यह है कि आपके चाल चलन का विश्लेषण भी कोई ना कोई यूनिवर्सिटी अभी तक कर चुकी होगी। बच के रहिएगा। फिर मिलते हैं। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को इसका लिंक भेजिएगा। हर एक को चाल चलन ठीक रखने की ज़रूरत है। काफ़ी लोग ऐसे रहते हैं जिनके चाल चलन में कुछ न कुछ गड़बड़ी रहती है। मेरे जैसे रहते हैं बहुत सारे लोग, इसलिए मैं उनको सावधान कर रहा हूँ।
कमेंट लिखिएगा नीचे, आपको ये पूरा मुद्दा कैसा लगता है, टेक्नोलॉजी कैसी लगती है। चलते चलते एक छोटी सी बात, एक छोटी सी सलाह आपको, चूँकि ये पूरी बात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साइबर की हो रही है। अपने मोबाइल फ़ोन को, अपने ईमेल बॉक्स को, अपने चैट बॉक्सेस को, चाहे वो फेसबुक मैसेंजर हो, चाहे एसएमएस हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो, सिग्नल हो, कोई भी आप इस्तेमाल करते हो, उसको थोड़ा साफ़ सुथरा रखिएगा, साफ़ सुथरा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत जल्दी, मैं आपको एक बात बतलाता हूँ, मेरे व्हाट्सएप में जो सर्च का जो बॉक्स है ऊपर, उसमें भी गोला दिखने लगा है कि मेटा के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से सर्च करो। मैं अभी तक सीख नहीं पाया हूँ उसका क्या मतलब है। आपके फ़ोन से, आपके व्हाट्सएप से पल भर में कोई ये सर्च कर सकते हैं, आपने कितने लोगों को जाने मन लिखा है, कितने लोगों को दिलरुबा लिखा है, किसी को डार्लिंग लिखा है, किसी को लव लिखा है। हो सकता है वो पल भर में निकाल दे। नया नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, सोच के देखिएगा, सावधान रहिएगा। गंदगी अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने चैट बॉक्स से, अपने ईमेल बॉक्स से हटा दीजिए। इसलिए भी कह रहा हूँ मैं, ज़िंदगी कोई ठिकाना नहीं है। कल के दिन आप न रहें, कम से कम आपके परिवार की नज़र में आपका सम्मान तो बरकरार रहे। आपके फ़ोन पे कई किस्म की अगर चैट देखेंगे, वीडियो और फ़ोटो देखेंगे, आप तो चले जाएंगे, उनके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा बाकी ज़िंदगी कि किस तरह का कलंक हमारे परिवार में था जिसको हम सम्मान करते थे। सावधान रहिए।